हाई दिस जोगंदर सिंग and you are watching जोगी and you friends आज मैं आपके लिए फिर से एक nested radical problem लेके आया हूँ जिसमें हमारे पास two questions हैं first question is under root 4 minus 2 root 3 and the second one is root 220 minus 30 root 35 यह जो question है इस तरह के questions में जो smaller number होते हैं like this यह वाले हम थोड़ा easily solve कर पाते हैं बट यह जो bigger number है यह थोड़े से tough हो जाते हैं कि इन बड़े numbers के साथ में जो question है इनको solve कैसे करें तो कोई बात नहीं हम आपकी help के लिए हैं पहले तो आप first question ले लो यह हमारा first question आ गया which is under root 4 minus 2 root 3 by the way एक बहुत ही शांदार opportunity है unacademy की तरफ से which is unacademy ascent totally free test है यह एक ऐसी championship जिसमें class 6 to 12 सभी student participate कर सकते हैं इसकी सबसे खास बात है इसका syllabus जो की पूरी तरह से NCERT पर based है बस आपको अपनी ही class की science और maths का पूरा syllabus प्रिपेर करना है जिसमें भी unacademy की app से आपको पूरी help में लेगी इसमें अपने annual exam की preparation तो आप करोगे ही साथ में future education के लिए पूरे 5 लाख रुपे की scholarship भी आपको मिल सकती है जिसका मुझे full believe है कि earn तो आप कर ही लोगे और इसकी date है January 10, 2021 Corona period चल रहा है और आपको unacademy की तरफ से free education का एक शानदार मौका मिल रहा है तो unacademy ascent को join करने के लिए आप क्या करेंगे enroll करेंगे, unacademy के app को install करके या इनकी website पर free register करके उसके बाद अपना goal set करेंगे goal set करने के बाद free classes and test series tab पर जाके unacademy ascent all India championship को click करके बस आप ready होंगे for always being the first all the links are given below in the description just go and win the world now let's come back to our current question so the question is this इसके लिए हमको क्या करना होगा बहुत simple method बता रहा हूँ just उसको follow करो इसमें जो nested radical sign के साथ जो हमको problem मिलती है इसमें एक और root होता है अंदर ये two root three की form में हमको ये दिखाई दे रहा है तो ये जो two root three है इसके हमको factor करने हैं इस तरह से कि एक तो two हमको compulsory चाहिए ही चाहिए two के बाद ये जो भी बचता है इसके हमको two part बनाने है as factor तो यहाँ पे two तो है हमारे पास root three इस root three के कितने टुकड़े कर सकते हो आप root three into one बस इससे ज़्यादा possible ही नहीं है तो हमारे factors हो जाएंगे two root three into one बस इतना ही हमको करना है लेकिन ये छोटे number है इतने पे हमारा काम हो जाता है अगर इसी जगे कोई बड़े number होते कोई ऐसे factors होते जो कई सारे pair बन सकते कि just like हम 12 की बात करें तो 12 में क्या होता है two into six एक pair दूसरा pair क्या है हमारे पास four into three और इसके अलावा एक pair और हम बना सकते है 12 into one तो 12 के factor तीन तरह के हो गए तो हमको कैसे मालूम पड़ेगा इस factorization को हमको किस तरह से breakthrough लेना है इनका तो इसके लिए भी हमारे पास एक trick है और वो trick ये है कि जो हमारे पास दो या तीन pair बनते हैं इस वाले factor के ये बाहर वाला two छोड़ दो अंदर वाले जो दो पीस हैं ये root three और one इन दोनों के square का जो sum है वो हमारा ये होना चाहिए four four मतलब इस जगे जो भी number लिखा है उसके बराबर होना चाहिए चलो देखते हैं ये जो root three है हमारा इसका square है three और one का square क्या है one इन दोनों का sum अगर करें तो हमें मिलता है four which is हमारा ये वाला number ये इन दोनों के square का sum four आया है और यही four हमारा left में भी है छोटे number थे smaller number थे easily हो गया हमारा दूसरा जो question है उसके लिए आपको ये trick बहुत ज़्यादा काम आईगी at present आप इसको देखो हमें क्या करना है तो हमें इन दोनों के square क्या मिले three and one बस यही इस four के टुकडे होने चाहिए three plus one four लिखो या three plus one लिखो एक ही बात है तो हम जरा इसे three plus one की form में convert कर देते है अब ये जो हमें मिला है इसको हम थोड़ा सा rearrange करते है one हमने last में कर दिया और three हमने पहले कर दिया ये left का three हमारा root three का square था और right का one हमारा one का square था तो जरा इनको convert कर देते हैं हम तो practically हमको ये expression क्या मिला root three square minus two root three dot one plus one square just look at here carefully आपको क्या दिखाई देता है ये कैसी design है इसको देखके आपको एक formula का part याद आ रहा होगा which is a square minus two a b plus b square और complete formula हमारा क्या है complete formula में इसके equal होता है a minus b square तो practically a minus b the whole square का ये formula था तो a और b की जगे पे हमारे पास क्या है ये a की जगे पे root three और b की जगे पे हमको मिला है one तो बस यही formula यहाँ पे apply कर दो तो हमको यहाँ क्या मिलता है under root में root three minus one the whole square तो ये जो हमारे सामने आ गया बस यही हमारे काम की चीज़ थी इसको हम ले लेते हैं बाकी सब हटा देते है यहाँ पे हमको क्या दिखाई दे रहा है यहाँ पर एक देखने वाली चीज़ है under root को square से हमने cut किया लेकिन इसका एक meaning आप लोगों ने ये पढ़ा होगा कि under root लेने पे result आता है plus और minus में बट यहाँ पर एक चीज़ है जो बहुत सारे teachers आपको नहीं बताते हैं और वो चीज़ यह है कि अगर हम x square का root लेते हैं x मतलब unknown variable तो हमारा result आएगा plus minus बट यहाँ पर root 3 minus 1 एक fix number है fix value है तो यह जो fix value है यह single चीज़ है कोई square नहीं है यह पहले से तो जब इसे solve करेंगे तो by definition हम इसकी positive value ही लेते हैं और यह mathematically proven fact है because अगर हम को इसको variable भी suppose करना है तो पूरा का पूरा यह portion हम x suppose करेंगे और ना कि x square x मतलब single value x square मतलब x into x double value चलो ठीक है हमारा यह root से square cancel हो तो हमारा क्या बना root 3 minus 1 और यह इस result तक हम कहां से start हुए थे हमारी start थी यह root 4 minus 2 root 3 practically हमारा answer आ चुका है लेकिन यहाँ पर एक चीज है अगर हमारा answer इतना ना मांगा गया हो तो हम और कितना निकालेंगे तो इसका simple तरीका है यह root 3 की value है 1.732050 और हमारा यह minus 1 दोनों को subtract करने के बाद हमको result मिलता है 0.732050 dot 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 तो आपने देखा इस question को हमने किस तरह से solve किया easy था इसलिए easily solve हुआ लेकिन हम tough numbers के साथ में typical numbers के साथ जब जाएंगे तो उसको कैसे solve करना यह अभी थोड़ी दिर्मा में बताता हूँ उससे पहले जिन लोगों को एक साथ written material चाहिए होता है वो वीडियो को pause करें और note down कर लें उनके लिए पूरा method सामने है और हमारा next जो question है वो है root 220 minus 30 root 35 इसको solve करने के लिए पहले तो इसको ले लेते हैं एक side में और as usual जैसा हमने आपको बताया था कि यह जो total nested series है root के अंदर root अगर उसके अंदर भी root होते तो एक पूरी nested series हो जाती बट यह भी nested है two roots है हमारे पास एक के अंदर एक तो यह जो नीचे वाला root वाली term है इसको हमको factorize करना है सबसे पहले और इसको factorize हम कैसे करेंगे 30 के factor और 35 के factor देखो हमने अलग-अलग इसको factor किया है 30 के factor यह रहे 2 into 3 into 5 which is 30 और 35 के factor हमारे यह रहे 5 into 7 root 35 था हमारा इसलिए यह है root 5 into root 7 practically इनकी calculation होती है root 35 अब हमारी जो method था वो method क्या था हमारे यहाँ पे 2 होना ही चाहिए तो इस 2 को तो आप भूल जाओ अब हमारे पास 3 है 5 है root 5 and 7 है तो इनके हम pair कैसे बनाए हम 3 और 5 का एक pair बना सकते है root 5 और root 7 का एक pair बना सकते है उनका square करके उनका sum देखेंगे 220 के बराबर होता है या नहीं या फिर हम 3 and root 5 का एक pair बनाते हैं और 5 and root 7 का एक pair बनाते हैं और उन दोनों के square का sum हम चेक करेंगे 220 के बराबर है या नहीं अब आप trial करते रहिएगा मैं आपको directly number दे रहा हूँ which is 5 root 7 and 3 root 5 इनके square को अगर हम चेक करें तो देखो 5 root 7 का square हमारा होता है 175 और 3 root 5 का square बना रहा है हमारा 45 175 प्लस 45 हमारा total आता है 220 which is exactly equal to 220 ये वाला जो हमारा 220 है अंदर root के अंदर पहला वाला item इसके exactly same है हमारा इन दोनों के square का sum तो जो हमारी condition थी वो fulfill हो गई तो हम क्या करेंगे 220 के बदले ये वाले दो pair लगा देंगे देखो हमने 220 के pairs बना दिये कैसे 175 प्लस 45 अब इसको rearrange करते है 45 को हम right में replace कर देते है अब ये जो form है इसमें left में हमारे पास 175 है right में हमारे पास 45 है 175 किसका square था इसका 5 root 7 का और 45 किसका square था 3 root 5 का तो ये जो squaring है ये हमने यहाँ पर apply कर दी सामने जो form है ये form आपकी इस तरह की है a square minus 2ab plus b square और full form इसकी होती है ये a minus b the whole square का ये formula है तो जो हमको मिला है इसको भी a minus b the whole square की form में लिख सकते हैं बिलकुल लिख सकते हैं ये देखो हमने लिख दिया practically इस big radical sign के नीचे हमें मिलता है 5 root 7 minus 3 root 5 the whole square बस यही चीज हमको निकालनी थी इसके बाद बाकी चीजों को हम wipe out करते हैं और ये हमारे सामना ले लेते हैं root से square हमारा cancel and we take only positive sign here we don't take plus minus why because because इसका पूरा का पूरा reason थुरी दिर पहले मैंने आपको बताया था आप वीडियो को rewind करके फिर से देख सकते हैं ठीक है तो हमको ये root और square cancel करने के बाद क्या मिला only 5 root 7 minus 3 root 5 ये जो हमने जिस से start किया था वो था root 220 minus 30 root 35 हमारा एक answer यहां तक आ जाता है बहुत सारी competition के exam में सिर्फ इतना ही answer मांगा जाता है बट अगर आपको इस से भी आगे answer निकालना है तो उसका तरीका है ये first आपका portion जो है 5 root 7 इसकी value निकालो which is 13.22875 dot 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 और ये कैसे आई first of all आपने root 7 की value निकाली हमारी बनती है उसके बाद आप क्या करेंगे right side के 3 root 5 की value निकालेंगे जो minus होगी इस first वाली value से और हमारा result हमारे सामने होगा which is 6.52055 dot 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 till infinite why till infinite because root 7 और root 5 दोनों हमारे irrational numbers है जिनका decimal expansion non-terminating and non-repeating होता है तो ये पूरा process एक साथ आपको देखने के लिए ये रहा pause करें और जिनको no down करना है वो कर लें so friends अगर आपको मेरे videos पसंद आ रहे हैं तो एक like तो बनता है इन पर और videos मिलते रहें आपको continuous तो subscribe करें और share करें अपने friends के साथ जितना आप मेरे videos को support करोगे खोड़े करें और रहा प्राइख आपको मेरे भल्येकर करना कर दोवे डिनकोने का वकर दोजग सब्सक्त्राइब देख कोई तो